हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Jobs Today में। दोस्तों आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं बिहार डाक सेवक भर्ती जो आई है 2020 की 21 की दोस्तों, उसमें जो है वह Cut-off कितना जाता है, ठीक है। जैसे 2020 में वैकेंसी आई थी उसमें जो है Cut-off कितना गया है, तो वो हम देखने वाले हैं कि 2021 की जो अभी चल रही है, ठीक है, वैकेंसी जो है करीब उन्नीस सौ चालीस पोस्ट पे ये वैकेंसी आई है, जिसमें मेल और फीमेल दोनों ही भर सकते हैं कैंडिडेट। और जनरल कैंडिडेट के लिए यहाँ पे जो है वह सौ रुपया लगता है, ओबीसी के लिए सौ रुपया, और जितने एससी एसटी और ऑल फीमेल कैंडिडेट हैं वो जो है फ्री में आवेदन कर सकते हैं। तो इसमें एग्ज़ाम तो होती नहीं है दोस्तों, डायरेक्ट आपकी जो है यहाँ पे मेरिट बनती है, वो भी जो आपके मैट्रिक के जो सर्टिफिकेट यानी मैट्रिक में आपका कितना परसेंटेज है उसके आधार पे जो है यहाँ पे आपका रिजल्ट बनता है, ठीक है। तो क्या होता है, बहुत सारे कैंडिडेट आवेदन करते हैं, लेकिन दोस्तों उन सब का जो है यहाँ पे छट जाता है, नहीं हो पाता है Cut-off के कारण, क्योंकि जो है Cut-off हाई जाता है और काफ़ी सारे कैंडिडेट यहाँ से छट जाते हैं, ठीक है। तो मैं आपको पीडीएफ दिखा दूंगा जो प्रीवियस ईयर जो वैकेंसी आई थी, करीब जो है उस समय साढ़े दस से यानी कि दस से साठ ऐसे तरह से जो है यहाँ पे पोस्ट आई थी, और उसमें जो है कैंडिडेट को सेलेक्ट जो किया गया है, कितने Cut-off गया है वो यहाँ पे बात करेंगे, ठीक है। और किसका सिलेक्शन होगा किसका नहीं होगा, पैसा बर्बाद करने से अच्छा है दोस्तों कि पहले आप लोग इस ये वीडियो देख लें और उसके बाद अगर आप चाहे तो आवेदन कर सकते हैं अपने मार्क्स के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो मैं डायरेक्ट आपको जो है इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखा दूं जहां पे रिजल्ट और जो Cut-off निकाली गई थी उस पर। तो चलिए दोस्तों, अब दोस्तों देख सकते हैं ये जो है वैकेंसी जो 2019-20 की थी, ठीक है, जो उस 2019 में आई थी और इसे 2020 में रिजल्ट जो निकाली गई थी। देख सकते हैं जो आपका सिलेक्शन लिस्ट है ग्रामीण डाक सेवक बिहार सरकार का, ठीक है। और यहाँ पे जो है वो यहाँ पे डेट भी देख सकते हैं पाँच आठ दो हज़ार उन्नीस की ये है। और उसी समय जो है करीब दस सौ जो है यहाँ पे वह साठ पदों पे ये वैकेंसी आई थी, तो उसका यहाँ पे दिया गया है। एक तो आपको जो है स्टेट वाइज इसमें जो है वह देखने को मिल जाएगा। सबसे ऊपर देख सकते हैं बेगूसराय का दिया गया है, यहाँ से एक जो है तीस तक आपको जो है बेगूसराय का दिखाएगा दिखेगा, ठीक है। उनतीस तक आपको बेगूसराय का दिखेगा यहाँ पे। उसके बाद फिर जो है यहाँ पे भागलपुर का आपको आ जाएगा। तो इसी तरह जो है वो सभी जिलों का यहाँ पे दिया गया, ठीक है। तो आप लोग चाहे तो चेक कर सकते हैं। भागलपुर के बाद जो है कटिहार का दिया गया है और भी है, वो यहाँ पे देख सकते हैं। पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी कहाँ कहाँ और कितने राज्य में जो है यानी कितने ज़िलों में जो है बिहार के कितने ज़िलों में कितनी पोस्ट थी, किस जो है यहाँ पे वह कैटेगरी में। तो मैं सबसे पहले आपका यहाँ पे ऊपर लेके चलता हूँ। यहाँ पे देखिए जो बेगूसराय के सबसे पहले वाले में देखें हम तो यहाँ पे एससी का यहाँ पे जो है वह 95 गया है सोनू कुमार जी का, ठीक है। ये एससी से बिलोंग करते हैं और एक पोस्ट थी इसमें और इनका जो है वह 95 गया है, देखिए। और यहाँ पे अगर ओबीसी की बात करें तो ओबीसी का भी यहाँ पे जो है वह 95 गया है, एससी का भी यहाँ पे 95 गया है, कहीं देख सकते हैं। और ओबीसी का जो है यहाँ पे पोस्ट भी आप लोग देखिए, इसमें जो है बीएमपी लिखा, बीपीएम लिखा हुआ, बीपीएम का जो है वो 95 गया है। वहीं पे दोस्तों अगर बात करें एबीपीएम और डाक सेवक की, तो यहाँ पे जो है आपका ठीक है, यहाँ पे जो नाइन्टी फाइव पॉइंट जो है फाइव गया है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं ओबीसी में, इसी में आपका जो है वह देख सकते हैं जो अलग है आ, पोस्ट ऑफिस, उसका भी यहाँ पे जो है वह नाइन्टी सिक्स पॉइंट जो है थ्री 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 गया है। यहाँ पे इस तरह से आप लोग देख सकते हैं कि जो भी कैंडिडेट का, ठीक है, जनरल हो, ओबीसी हो, एससी हो, एससी एसटी हो, 95 प्लस जिनका है उन्हीं का यहाँ पे सिलेक्ट सिलेक्शन हुआ है। कहीं कहीं आपको जो है यहाँ पे जैसे देख सकते हैं ये एससी वाले पोस्ट के लिए, ठीक है, ये जो आपका एससी है ना, इसमें देख सकते हैं 97.4 गया है एससी का। तो ये डिपेंड करता है आप जो है किस अप जो है पोस्ट ऑफिस में जो है यहाँ पे आवेदन किए हैं। क्या होता है एक ज़िले में कई सारी जो है यहाँ पे वो पोस्ट ऑफिस आपको मिलती है देखने को, ठीक है। तो डिपेंड करता है कितने कैंडिडेट जो है एक पोस्ट ऑफिस पे आवेदन किए हैं, फिर उस पे यहाँ पे जो है Cut-off तैयार होता है, ना कि डिस्ट्रिक्ट वाइज, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। अब नीचे आते हैं, हम आपको बताते हैं, जैसे जनरल का हो गया, जनरल का यहाँ पे देख सकते हैं ए बी जो बी पी एम के लिए यहाँ पे इनका जो है गया है वो 95 गया है। यहीं पे दोस्तों देख सकते हैं एक है बी पी एम के लिए यहाँ पे जनरल का गया है 96 पॉइंट जो है फोर गया है। वहीं पे दोस्तों देख सकते हैं ये जो है बी पी एम के लिए अलग जो पोस्ट ऑफिस है उसकी बात कर रहा हूँ, उनका देख सकते हैं यहाँ पे जो है 98.4 गया है, वो भी सोनी रानी का, ठीक है। ये फीमेल में देखिए यहाँ पे इतना ज़्यादा Cut-off गया है, 98 पॉइंट जो है फोर जो है यहाँ पे वह इनका गया है। इसी तरह से जो है आप लोग पूरा चेक करिएगा तो आपको जो है 90 जो है फाइव प्लस आपका अगर स्कोर होगा, परसेंटेज होगा, तभी आपका यहाँ पे सिलेक्शन हो पाएगा। हम अगर सहरसा वगैरह की बात करें तो इनमें भी आप देख सकते हैं 97, 96, 97 इस तरह से जो है वह दिख रहा है। 94 आपको कहीं पे नहीं दिखेगा, सारा जगह जो है यहाँ पे आपको 95 से ऊपर ही देखेगा, 94 यहाँ पे देखने को कहीं नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये सोच रही है ओवरऑल, अगर आप में से कोई भी कैंडिडेट का अगर टेंथ के जो है यहाँ पे वह मार्कशीट में आपको अगर टोटल 95% अगर आती है, ठीक है, तो ही आप लोग आवेदन करें, मेल हो या फीमेल हो। मैं ज़्यादातर जो है जनरल मेल और ओबीसी मेल की बात करूंगा, अगर 95 प्लस अगर आपकी यहाँ पे जो है वह मार्क्स है तो ही आप आवेदन करें, अन्यथा आप पैसा बर्बाद करने से कोई फ़ायदा नहीं होगा। फीमेल और एस सी एस टी को यहाँ पे पैसा नहीं लगता है तो आवेदन कर सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों किनका होगा और किनका नहीं होगा। देखिए जो भी कैंडिडेट बिहार बोर्ड से हैं तो उनका यहाँ पे नहीं होगा, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिए, बिहार बोर्ड वाले कैंडिडेट का यहाँ पे नहीं होने वाला है, ये साफ साफ आप लोग ध्यान रखिएगा। क्योंकि बिहार बोर्ड में जो तो यहाँ पे देख सकते हैं जिनका 85 वगैरह होता है वो टॉप पे रहते हैं, ठीक है, 85 हो गया या आपका जो 90% के करीब जो आपका रहता है टेंथ में, वो सब तो टॉप पे आ जाते हैं, ठीक है। वो सब जो है वह डिस्ट्रिक्ट टॉप करते हैं कोई जो है यहाँ पे स्टेट टॉप कर जाता है। लेकिन यहाँ पे यहाँ पे अगर बात करें जो कैंडिडेट सीबीएसई बोर्ड से हैं तो उनका जो है नॉर्मली 95, 96, 97, बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका जो है 97 है, बहुत सारे कैंडिडेट का 99.99 इस तरह से जो है वह रिजल्ट आती है। और इस बार की बात करें तो इस बार तो और जो है यहाँ पे एग्ज़ाम तो हुई है नहीं, और जो प्रीवियस ईयर जो उनका जिस तरह से जो है उनका परफॉर्मेंस रहा उसी पे रिजल्ट दिया गया है, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे मैं डिसाइड जो आप लोग को यहाँ पे जो है बताना चाहूँगा कि अगर आप लोगों में से कोई ही कैंडिडेट अगर सीबीएसई बोर्ड से है तो वो लोग आवेदन कीजिए। जो बिहार वाले कैंडिडेट है बिहार बोर्ड वाले, तो कृपया करके अगर आप 95 प्लस अगर आपकी मार्क्स आती है तो ये आप लोग आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। तो बस यही मुझे बताना था। अगर आप लोग को जो ये पीडीएफ देखना चाह रहे होंगे, ठीक है, तो आप लोग को मैं ये लिंक दे दूंगा, जो है ये पीडीएफ दे दूंगा Telegram Group में, तो आप लोग वहां से चेकआउट कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए टोटल जो है कैंडिडेटों की संख्या यहाँ पे पाँच सौ अंठा दस सौ अंठावन रखा गया है, ठीक है। और इसी तरह से चेकआउट कर सकते हैं। और दोस्तों मैं इस वीडियो में ही एक बात और बता दूं कि कैंडिडेट पूछ रहे थे यहाँ पे कि क्या कंप्यूटर जो है सर्टिफिकेट देना ज़रूरी है। तो दोस्तों मैं बताना चाहूँगा जी बिल्कुल ही देना ज़रूरी है। यहाँ पे जो है वह कम से कम आपकी साठ दिनों का जो है कंप्यूटर कोर्स अगर है साठ दिन का, तो आप लोग यहाँ पे दे सकते हैं, या आपके पास जो उससे ज़्यादा भी है, या जिस तरह से आ, कुछ ही दिन पहले जो कौशल विकास योजना के थ्रू भी जो है कंप्यूटर कोर्स करवाया जाता था, ठीक है, तो अगर उसका भी सर्टिफिकेट आप है तो अपना दे सकते हैं, अगर नहीं है तो आप कहीं से जो है अपना कंप्यूटर सर्टिफिकेट कोर्स जो है बनवा लीजिए, उसके बाद आप सबमिट कर सकते हैं। अभी भी लास्ट डेट जो है चौदह जुलाई तक है, ठीक है दोस्तों। तो तो दोस्तों अगर ये वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो इस वीडियो के थ्रू तो प्लीज़ अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।